नमस्कार, ये वीडियो उन सबों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है जो मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं। मोबाइल हमारे जीवन के लिए जितना उपयोगी है उतना ख़तरनाक भी हो सकता है। जैसा कि आपको पता होगा कि मोबाइल चोरी होने की घटना और मोबाइल खो जाने की घटना आमतौर पर होते रहती है और ये आपके लिए एक बड़ी समस्या उत्पन्न कर सकती है अगर उस वो मोबाइल आपका खोया हुआ मोबाइल या फिर आपका चोरी किया हुआ मोबाइल किसी ऐसे व्यक्ति के हाथ में लग जाए जो साइबर क्राइम करता हो या अन्य किसी प्रकार से क्राइम वाले एक्टिविटीज़ में वो इन्वॉल्व हो, तो वैसी स्थिति में आप भी एक खतरनाक सिचुएशन का सामना कर सकते हैं, आपको भी कानूनी पेचीदगियों का सामना करना पड़ेगा। तो इसीलिए आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखिए क्योंकि ये एक वीडियो देखने के बाद आपको ये सारी समस्या नहीं होने वाली है। तो इसीलिए आप हमारे चैनल पर बने हुए रहिए और देखते रहिए इस वीडियो को। आपके सामने अभी जो वेबसाइट दिख रहा है ये वेबसाइट भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया हुआ है और भारत सरकार ने ये वेबसाइट इसीलिए लॉन्च किया हुआ है ताकि जितना भी खोया हुआ मोबाइल और चोरी किया हुआ मोबाइल हो उन सबों का मिसयूज ना हो सके और इसीलिए इस वेबसाइट को भारत सरकार ने लॉन्च किया है क्योंकि मोबाइल चोरी होने की घटनाएं और खो जाने की घटनाएं आज आम हो चुकी है और इसीलिए आपको किसी भी बड़ी कानून प्रक्रिया का सामना ना करना पड़े, इसीलिए आपके लिए है ये वेबसाइट। पूरा वीडियो देखिएगा, आप बढ़िया तरीके से समझ जाइएगा कि क्या करना है और कैसे करना है। देखिए, अगर आपका मोबाइल खो जाता है या फिर अगर चोरी हो जाता है तो आप अपने मोबाइल को परमानेंटली ब्लॉक कर सकते हैं। मतलब आपका आपका मोबाइल ऑन तो हो जाएगा लेकिन कॉल या अन्य कोई कार्य करेगा ही नहीं, मतलब सिर्फ ऑन का ऑन हो जाएगा, बाकी कोई काम वो व्यक्ति नहीं कर सकता जिसके पास आपका खोया हुआ या फिर आपका चोरी किया हुआ मोबाइल होगा। इस काम को आप कैसे करेंगे मैं वो सारी चीजें अभी आपको बता दे रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, उस मोबाइल को ब्लॉक कर देना है। मोबाइल ब्लॉक कैसे होगा, यहाँ पर देखिए हाउ टू ब्लॉक लिखा हुआ है। हाउ टू ब्लॉक के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ब्लॉक करने की पूरी की पूरी प्रक्रिया यहाँ पर दी गई है। मैं इसे बहुत आसान भाषा में आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहले अगर आपका कोई मोबाइल चोरी हो जाए या फिर अगर आपका कोई मोबाइल खो जाए तो आपको सबसे पहले पुलिस के पास जानी है और वहां पर जाकर के रिपोर्ट लिखवानी है, यानी एक एफ आई आर करवा लेना है और उसकी एक कॉपी आपको ले लेनी है क्योंकि वो कॉपी अपलोड करना होगा इस वेबसाइट पर। उसके बाद क्या करना है कि आपको डुप्लीकेट सिम कार्ड निकाल लेना है, क्योंकि आपका मोबाइल अगर खोया है या फिर आपका मोबाइल अगर चोरी हो गया है तो उसमें आपका जो सिम कार्ड लगा होगा, हो सकता है एक या दो सिम कार्ड लगा होगा, तो आप उस सिम का उस सिम को फिर से निकलवा लीजिए। कहने का मतलब है कि नंबर आपका वही रहेगा, आपको दूसरा सिम मिल जाएगा। और ये काम आप बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। आप जिस कंपनी का सिम इस्तेमाल करते हैं उसके रिटेलर के पास जाइए या फिर उस कंपनी के ऑफिस में जाइए, वहाँ आपको बड़ी ही आसानी से ये मिल जाएगा।
तो पहला काम हो गया एफआईआर करवा करके आपको एक कॉपी रखना है। दूसरा काम हो गया कि आपको अपना डुप्लीकेट सिम निकलवा लेना है। तीसरा जो काम है कि आपको अपना एक आईडी प्रूफ ले लेना है, जैसे Aadhaar card, PAN card, voter ID card, इन सबों में से कोई एक आपको रखना है रेडी। और चौथा चीज, आपको उस मोबाइल का IMEI number पता होना चाहिए। IMEI number पता आपको तभी हो सकता है जब आप उसे पहले से निकाल करके सुरक्षित रखेंगे, क्योंकि अगर आपका मोबाइल खो जाएगा तो फिर दोबारा आप उसका IMEI number नहीं निकाल सकते। हाँ, एक तरीका है, अगर आपके पास उस वो मोबाइल का अगर बिल होगा, जब आप मोबाइल नया खरीदे होंगे आपको जो बिल मिला होगा उस पर IMEI number लिखा हुआ रहता है। या नहीं तो कई सारे लोग ऐसे होते हैं कि मोबाइल बिल को यूं ही फाड़ के फेंक देते हैं या कहीं खो जाता है, तो वैसी स्थिति में आपको क्या करना है कि IMEI number पहले से निकाल करके रख लेना है। आप अभी इस वेबसाइट जैसे इस वीडियो को देख रहे हैं, आज आप इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने मोबाइल के स्क्रीन पर जाइए और मोबाइल के स्क्रीन पर जाने के बाद आपको वहां पर डायल करना है, जहां कॉल लगाते हैं आप उसी डायल वाले पेड़ पर स्टार हैश जीरो सिक्स हैश। जैसे ही आप डायल करते हैं आप देखिए आपके सामने जो है दो IMEI number दिख रहा है। इस IMEI number को आप स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको प्रिंट निकलवा करके घर में रख लीजिए, या फिर इसको अपने जो फ्रेंड का मोबाइल, सॉरी अपने जो परिवार का मोबाइल है उसके मोबाइल पर शेयर कर दीजिए, या फिर आप किसी ऐसे जगह पर सुरक्षित रख लीजिए डिजी लॉकर वगैरह में जहां से ये डिलीट नहीं हो सकता, क्योंकि बाद में यही IMEI number आपको जरूरत पड़ने वाला है। तो मैंने अभी तक जो चीज़ें बताई वो क्या-क्या, सबसे पहले पुलिस को जो दर्ज आप एफआईआर करेंगे उस एफआईआर की कॉपी, डुप्लीकेट सिम निकलवा लेना है, आपको अपना आईडी प्रूफ तैयार रखना है, voter ID card, PAN card या फिर आधार कार्ड में से कोई भी एक, और IMEI number उस मोबाइल का जो मोबाइल आपका खो गया है उसका रख लेना है। और अगर उस मोबाइल का बिल मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, हालांकि ये ऑप्शनल है, नहीं भी हो तो भी चलेगा, लेकिन अगर हो तो बहुत अच्छी बात है। और इन सारे चीज़ों को लेकर के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक मिला है उस लिंक पर क्लिक करना है, तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। और ये वाला पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हैं मोबाइल नंबर आपको दर्ज कर देना है, यहाँ पर दूसरा मोबाइल नंबर दर्ज कर देना है, अगर दो सिम है तो, अन्यथा एक सिम है तो एक नंबर यहाँ पर दर्ज कर देना है। यहाँ पर पंद्रह अंकों का IMEI number डाल देना है और यहाँ पर भी पंद्रह अंकों का IMEI number डाल देना है। अगर दो सिम चलता है मोबाइल में तो, अगर एक सिम चलता है तो यहाँ पर एक नंबर डालना है और यहाँ पर एक IMEI number डाल देना है। अगर मोबाइल में आपका दो IMEI number है तो दोनों डाल देना है। उसके बाद आपका जो फ़ोन खोया वो किस ब्रांड का था उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जैसे अगर आपका रियलमी था तो यहाँ पर आप लिखिए रियलमी, यहाँ सर्च वाले ऑप्शन में जाइए और लिखिए यहाँ पर रियलमी, तो देखिए रियलमी यहाँ पर ब्रांड आ गया।
अगर आपका फ़ोन सैमसंग का है तो वैसी स्थिति में आपको यहाँ पर लिखना है सैमसंग। जैसे मैं यहाँ पर जैसे ही क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ सर्च वाला ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर हम लिख देते हैं S A M S U N G, मतलब जो कंपनी का आपका फ़ोन है उस कंपनी का नाम आपको यहाँ पर जो है वो लिख देना है। मैंने सैमसंग यहाँ पर लिख दिया, आप देख सकते हैं। और उसके बाद डिवाइस का मॉडल नंबर, यहाँ पर जो मॉडल होगा वो आपको दर्ज कर देना। हालांकि ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पता है तो इसे आप छोड़ भी सकते हैं, लेकिन अगर पता हो तो ज़्यादा बढ़िया है। ये सारी चीज़ें आप अभी ही सुरक्षित करके अपना रख लें। और यहाँ पर जो है वो मोबाइल का परचेज इनवॉइस, मोबाइल जब आप खरीदे थे तो उसका बिल जो आपके पास आया था उसे आप अपलोड यहाँ पर कर सकते हैं। हालांकि ये दोनों में, ये दोनों जो ऑप्शन है ये दोनों ऑप्शनल है, अगर आपके पास उपलब्ध नहीं है तो इसको छोड़ भी सकते हैं, लेकिन अगर हो तो ज़्यादा बेहतर। तो इसलिए ये सारी चीज़ों को आप संभाल करके रखें। अगला, आपका फ़ोन जो है वो कहाँ पर खोया है, वो जगह का नाम लिखना है, किस दिन खोया है और कितना बजे के आसपास में खोया है वो यहाँ पर लिख देना है, किस राज्य में खोया है वो आपको लिख देना है, और किस डिस्ट्रिक्ट में खोया है, जैसे आप अगर कहीं पर गए हुए थे तो वहां पर किस जिला, किस राज्य के किस जिले में आपका खो गया है, और किस पुलिस स्टेशन में आपने अपना जो है वो एफआईआर दर्ज करवाया था, और पुलिस कंप्लेंट नंबर क्या है, पुलिस का एफआईआर नंबर क्या है वो यहाँ पर दर्ज कर देना है, और वो जो एफआईआर की कॉपी जो मैंने आपको बोली थी उसको यहाँ पर अपलोड कर देना है। अगर एक से ज़्यादा कंप्लेंट है तो यहाँ से आप दो तीन अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्या है, ऑनर का नाम, यानी मोबाइल का जो मालिक है, मोबाइल किनके नाम से था वो यहाँ पर दर्ज करना है। उसके बाद उनका एड्रेस, मोबाइल के मालिक का जो एड्रेस है वो कहाँ पर है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है Aadhaar card, PAN card, voter ID card, driving licence या कोई अन्य भी आईडी प्रूफ, और यहाँ पर उसको अपलोड कर देना है। यहाँ अगर आप आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं तो आधार कार्ड नंबर दर्ज कर दीजिए, अगर पैन कार्ड अपलोड कर रहे हैं तो पैन कार्ड का नंबर दर्ज कर दीजिए, यहाँ ईमेल आईडी डाल दीजिए, ये वाला कैप्चा जो दिख रहा है उसे यहाँ पर डाल दीजिए, और गेट ओटीपी के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ जो पहला वाला मोबाइल नंबर डालेंगे उस पर एक ओटीपी आएगा, वो वाला ओटीपी जो है वो यहाँ पर दर्ज कर देना है। और ओटीपी दर्ज करने के बाद यहाँ पर आपको टिक करना है और सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपके सामने एक रिक्वेस्ट नंबर आ जाएगा, और रिक्वेस्ट नंबर आने के बाद आप जो है वो निश्चित हो जाइए, क्योंकि अब आपने जिस मोबाइल का यहाँ पर डिटेल दर्ज कर दिया है वो मोबाइल नंबर बिल्कुल ब्लॉक हो जाएगा। जिस व्यक्ति ने वो आपका मोबाइल चोरी किया होगा या खोने के बाद जिस व्यक्ति को वो मोबाइल मिला होगा वो इस्तेमाल नहीं कर पाएगा, मतलब आपका मोबाइल जो है वो गलत इस्तेमाल नहीं होगा। वो व्यक्ति जैसे ही मोबाइल ऑन ऑन करेगा तो उसको वो कोई काम नहीं कर पाएगा, उसके सामने सीधा मैसेज आ जाएगा कि IMEI number locked, यानी IMEI number को लॉक कर दिया गया है। तो इस प्रकार से आप एक छोटी सी काम को करके एक बड़ी सी समस्या से बच सकते हैं। और इसी प्रकार से अन्य जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको अलग-अलग वीडियोस में आपको आकर के बताऊंगा। इसलिए आप बिना विलंब किए हुए इस काम को अवश्य करें। अगर आपका कोई मोबाइल खो गया है या अगर आपका कोई मोबाइल चोरी हो गया है तो अवश्य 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 जाकर के पुलिस थाने जाइए और वहां जाकर के आप कंप्लेंट दर्ज कीजिए। कंप्लेंट की एक कॉपी लीजिए, आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड में से कोई एक चीज़ लीजिए और यहाँ पर इस वेबसाइट पर आकर के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया हुआ है उसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आकर के आप उसे दर्ज कर दीजिए ताकि आपके मोबाइल का मिसयूज ना हो सके, कोई क्राइम एक्टिविटी में आपका मोबाइल इस्तेमाल ना हो सके और आप एक बड़ी समस्या से बच सके एक छोटे से काम को करके। धन्यवाद।